अध्याय दस। चैंपियनशिप विजेता साइना नेहवाल। जीवनी। साइना नेहवाल का जन्म 17 मार्च 1990 को हरियाणा के हिसार ज़िले में हुआ था। साइना अपने माता पिता हरवीर सिंह और उषा रानी की दूसरी बेटी हैं। माता पिता दोनों के बैडमिंटन खिलाड़ी होने के कारण साइना का शुरू से ही बैडमिंटन की ओर रुझान था। इनके पिता हरियाणा के ऑयल सीड रिसर्च निदेशालय में वैज्ञानिक थे। इनके माता पिता दोनों की हार्दिक इच्छा थी कि उनकी बेटी बैडमिंटन खिलाड़ी के रूप में नाम कमाए और साइना ने उनके सपने को सच कर दिखाया। वह बचपन से अपने माता पिता खासकर पिता से बहुत प्रेरित थीं। डॉक्टर सिंह ने भी अपनी बेटी की रुचि भांप ली थी और एक दिन उन्होंने उसकी रुचि को एक कैरियर का रूप दे दिया। साइना नेहवाल भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। इन्होंने कम उम्र में ही अपनी पहचान बना ली। तेरह वर्ष की उम्र से, तेरह वर्ष की उम्र से 2003 ईस्वी से ही वह लगातार अपनी कला का प्रदर्शन कर कोई न कोई टूर्नामेंट या चैंपियनशिप जीतती आ रही हैं। ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन में मेडल जीतने वाली यह पहली भारतीय महिला हैं। साइना ही पहली भारतीय महिला हैं जो ओलंपिक में बैडमिंटन एकल सिंगल्स के क्वार्टर फाइनल तक पहुँची। वह वर्ल्ड जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली भी पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। साइना ने कराटे में ब्राउन बेल्ट भी जीता है, इसलिए दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब इनकी उम्र आठ साल थी, इनके पिता हैदराबाद के कोच नानी प्रसाद के पास इन्हें ले गए। कोच ने साइना के अंदर एक संभावित ऊर्जा देखी। नानी प्रसाद प्रशिक्षण देने को राजी हो गए और तब से शुरू हुआ साइना का बैडमिंटन में प्रशिक्षण कार्य। साइना रोज सुबह छह बजे उठकर 20 किलोमीटर की यात्रा कर स्टेडियम पहुँचती थीं। दो घंटे अभ्यास के बाद पिता पुनः उन्हें स्कूल छोड़ते हुए ऑफिस चले जाते। इस दौरान वह थक जाती थीं, इसलिए सो जाती थीं। बच्ची की भागदौड़ देख पिता ने स्टेडियम के पास ही घर लेने का निश्चय किया।
साइना को पूरा दिन व्यस्त देखकर उन्हें उनके स्वास्थ्य की चिंता हो जाती थी। स्टेडियम के पास घर लेने पर साइना शाम को एक्स्ट्रा ट्रेनिंग सेशन अतिरिक्त प्रशिक्षण अवधि में जाने लगी। साइना तीन बार ओलंपिक में खेल चुकी हैं। ये लंबे समय से नंबर एक की खिलाड़ी रही हैं। जैसे जैसे बैडमिंटन जगत में साइना का रैंकिंग स्तर बढ़ने लगा वैसे वैसे स्पॉन्सरशिप भी बढ़ती गई। इन्होंने चेकोस्लोवाकिया जूनियर ओपन 2003 ईस्वी खिताब जीता और 2004 ईस्वी में कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स में सिल्वर मेडल जीता। साल 2004 में बीपीसीएल ने उभरते सितारे साइना को एक निश्चित वेतन पर नियुक्त कर लिया। 2005 में साइना मित्तल चैंपियन ट्रस्ट के संपर्क में आ गईं। साइना ने अपने परिवार के साथ साथ भारत का भी नाम ऊंचा किया। 2005 ईस्वी में उस समय की जानी मानी खिलाड़ी अपर्णा पोपट से एशियन सैटेलाइट बैडमिंटन टूर्नामेंट जीतने वाली साइना भारत की पहली खिलाड़ी बनी। वर्ष 2006 में साइना ने फिलीपींस ओपन में फोर स्टार टूर्नामेंट जीता। 2008 ईस्वी में साइना जापान की सयाका सातो को हराकर वर्ल्ड जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई। 2009 तक साइना बैडमिंटन की टॉप खिलाड़ी की लिस्ट में रही हैं। 2015 में साइना वर्ल्ड रैंकिंग में पहले स्थान पर थीं। इस मुकाम पर पहुंचने वाली ये पहली भारतीय खिलाड़ी थीं और प्रकाश पादुकोण के बाद दूसरी भारतीय थीं। द्रोणाचार्य इनाम जीतने वाले एस एम आरिफ साइना के प्रशिक्षक रह चुके हैं। बैडमिंटन क्षेत्र के नामी खिलाड़ी पुलेला गोपीचंद भी साइना के प्रशिक्षक रह चुके हैं, जो हैदराबाद की एकेडमी में कोच हैं। उनकी कार्यकुशलता के लिए उन्हें राजीव गांधी व अर्जुन पुरस्कार पहले ही मिल चुका है। 29 अगस्त 2009 को उन्हें बैडमिंटन में भारत का नाम रोशन करने वाली साइना नेहवाल के कोच के रूप में द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया। इनके व्यावसायिक पेशे को आगे बढ़ाने का श्रेय ग्लोबो स्पॉट को दिया जाता है। ग्लोबो स्पॉट ने ही साइना के करियर को एक नई दिशा दी। साइना की इन्हीं उपलब्धियों को देखते हुए भारत सरकार ने उन्हें 2009 ईस्वी में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया है। वर्ष 2010 के दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स में साइना ने स्वर्ण पदक जीतकर एक और उपलब्धि हासिल की। साइना उगते सूरज की भांति अपनी किरणें फैला रही हैं। वह कम उम्र में ही काफ़ी कुछ हासिल कर चुकी हैं, किंतु उनका मानना है कि अभी मंजिल पाना बाकी है। वह लगातार अपनी राह पर आगे बढ़ने को तत्पर।